आज के इस वीडियो में हम लोग हृदय प्रत्यारोपण या हार्ट ट्रांसप्लांट के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। हृदय प्रत्यारोपण होता क्या है? तो एक इंसान के शरीर से उसके दिल या हार्ट को किसी दूसरे इंसान के शरीर में डालना हृदय प्रत्यारोपण या हार्ट ट्रांसप्लांट कहलाता है। 3 दिसंबर 1967 की सुबह दक्षिण अफ्रीका के लिए तो साधारण सुबह थी, लेकिन इसकी राजधानी केपटाउन के ग्रेट शूर हॉस्पिटल के ऑपरेशन थिएटर 2A में इतिहास रचा जा रहा था। इस दिन डेनिस डारवैल का दिल लुइस वाशकांस्काई के सीने में धड़कने लगा। यह पूरे दुनिया का पहला human to human heart transplant, मतलब एक इंसान के शरीर से उसके दिल को किसी दूसरे इंसान के शरीर में प्रत्यारोपित किया गया था, मतलब डाला गया था, जो कि कामयाब था। चिकित्सा इतिहास में यह बहुत बड़ी कामयाबी थी। इसे दुनिया भर में सुर्खियां मिली और इस ऑपरेशन को अंजाम देने वाले सर्जन क्रिश्चियन बर्नार्ड रातों रात सेलिब्रिटी बन गए। इसमें 25 साल की डेनिस डरवैल, जो कि एक बैंक क्लर्क थी, इनका नाम अनजाने में ही इतिहास की किताबों में दर्ज हो गया। 2 दिसंबर 1967 को ग्रुट शूर हॉस्पिटल के पास मुख्य सड़क पर डेनिस और उनकी मां को एक कार ने टक्कर मार दी थी। इस हादसे में डेनिस की मां मार्टले की उसी वक्त मृत्यु हो गई, परंतु डेनिस के दिमाग में गंभीर चोटें आई थी, वह ब्रेन डेड हो गई थी। डेनिस दूसरों की मदद करने में यकीन करती थी, इसलिए उनके पिता एडवर्ड डरवैल ने अपनी बेटी के अंगदान करने का निर्णय लिया था। डेनिस के पिता एडवर्ड डरवैल ने एक बात कही थी, ठीक है डॉक्टर, यदि आप मेरी बेटी को नहीं बचा सकते तो इस आदमी को बचाने की कोशिश कीजिए। वह व्यक्ति लुइस वाशकांस्काई था, जो तिरपन साल का था। इनका दिल धीरे धीरे बंद हो रहा था, ठीक होने की उम्मीद न के बराबर बची थी। थिएटर 2A के ऑपरेशन टेबल पर वाशकांस्काई नए दिल का इंतजार कर रहा था और थिएटर 2B में डेनिस डरवैल अपना दिल डोनेट करने के लिए तैयार थी। दक्षिण अफ्रीका के सर्जन क्रिश्चियन बर्नार्ड ने इस सर्जरी को सफलतापूर्वक अंजाम दिया। क्रिश्चियन बर्नार्ड की टीम में 30 लोग शामिल थे और हृदय को प्रत्यारोपित करने में उन्हें 9 घंटों का वक्त लगा। बर्नार्ड ने नॉर्मन साम्बे द्वारा विकसित तकनीक का इस्तेमाल किया था इस सर्जरी में। हालांकि 1905 में भी मानव हृदय प्रत्यारोपित करने की कोशिश की गई थी, लेकिन यह कामयाब नहीं हो पाई थी। इससे जुड़े महत्वपूर्ण बातों को भी जान लेते हैं। जिस जगह पहला हृदय प्रत्यारोपण हुआ वहां अब एक म्यूजियम है। यह म्यूजियम ग्रुट शूर हॉस्पिटल की चार दीवारी के भीतर ही बना है। यह अस्पताल केपटाउन के सबसे बड़े सरकारी अस्पतालों में से एक है। हेरिटेज होने के साथ साथ यह बहुत व्यस्त अस्पताल है और केपटाउन यूनिवर्सिटी के मेडिकल छात्रों का पढ़ाई का भी केंद्र है। इस संग्रहालय में बर्नार्ड की कामयाबी, दुनिया भर में होने वाली मेडिकल रिसर्च और उस समय की होड़ को भी दिखाया गया है।
अब हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात को जान लेते हैं। सबसे पहले हृदय प्रत्यारोपण किसका किया गया था? ठीक है, किस जीव का सबसे पहले हृदय को प्रत्यारोपित किया गया था? ठीक है, तो अमेरिकी सर्जन नॉर्मन सम्वे ने पहला सफल हृदय प्रत्यारोपण एक कुत्ते का किया था। ठीक है, तो सबसे पहले एक कुत्ते का है ना हृदय को प्रत्यारोपित किया गया था, मतलब एक कुत्ते में से दूसरे कुत्ते में हृदय को डाला गया था। कैलिफोर्निया के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में यह प्रत्यारोपण उन्नीस सौ अंठावन में किया गया था। मतलब उन्नीस सौ अंठावन में सबसे पहला हृदय प्रत्यारोपण हुआ था। किसका? एक कुत्ते का। इसके बाद उन्होंने कई कुत्तों के हृदय का कामयाब प्रत्यारोपण किया। सामवे ने हृदय प्रत्यारोपण की तकनीक विकसित की, जिसका आगे चलकर कई सर्जनों ने इस्तेमाल किया। इन्हीं के तकनीक से क्रिश्चियन बर्नार्ड ने उन्नीस सौ सड़सठ को एक कामयाब human to human heart transplant किया था। मतलब एक सफल एक मानव से दूसरे मानव में हृदय को प्रत्यारोपित किया गया था इन्हीं नॉर्मन सामवे द्वारा विकसित की गई तकनीक से। क्या सबसे पहले हृदय का ही ट्रांसप्लांट किया गया था? क्या सबसे पहले हृदय का प्रत्यारोपण या ट्रांसप्लांट किया गया था? नहीं, सबसे पहले किडनी का प्रत्यारोपण किया गया था। डॉक्टर जोसेफ ई मरे की टीम ने किया था। ठीक है, यह तेईस दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को अमेरिका के बोस्टन में दो जुड़वा भाइयों के बीच किडनी प्रत्यारोपण हुआ। गंभीर रूप से बीमार रिचर्ड हेरिक को उसके भाई रोनाल्ड ने अपनी एक किडनी दी थी। इसके लिए बाद में उन्नीस सौ नब्बे में चिकित्सा के लिए डॉक्टर जोसेफ ई मरे को नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। किडनी प्रोत्साहन के आठ साल बाद उन्नीस सौ छियासठ में रिचर्ड हेरिक की मौत हो गई। इसके बाद उन्नीस सौ छियासठ में पहला पेनक्रिया और उन्नीस सौ सड़सठ में पहला लीवर, इन सब का प्रत्यारोपण किया गया था। उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो में हम लोगों ने अलग-अलग टॉपिक के माध्यम से बहुत सारी महत्वपूर्ण बातों को जाना है। यह वीडियो आपके लिए एग्जाम के लिए भी बहुत ज़रूरी होगी और साथ-साथ दुनियावी नॉलेज के लिए भी। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेंगे क्या हृदय प्रत्यारोपण एक वरदान साबित होती है और हृदय प्रत्यारोपण के क्या लाभ है, क्या हानि है और हृदय प्रत्यारोपण होने के बाद हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। इन सारे बातों को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में एकदम अच्छे तरीके से जानेंगे। तो सबको जानने के लिए, इन सारी बातों को जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल बजा दें ताकि मिस ना हो, हम जब भी वीडियो डालें, जैसे वीडियो डालें उसी वक्त आपको मिल जाए। ठीक है, and thank you so much for watching this video.